कि हम लोग जो ये पारथीव शरीर है इनको अपने गंतविय अस्थान पर पूरे समान के साथ इनके परिजनों के साथ जो है उनको उनके डेस्टिनेशन पॉइंट पर भेज़ा जा रहा है अभी आप ने देखा कि चार जो है वो शरीर जो है वो भेजे जा चुके हैं इसमें एक destination point हरयाना में एक नोशेरा रजोरी में और दो बॉडिस को अभी दिली के लिए रवानगी की गई है Meanwhile जो focus है जो injured है उनको best possible उपचार श्री माता वैशनो देवी सुपर स्पेशल्टी नरायना हॉस्पिटल का क्रियाल में वहाँ पर उनका उपचार चल रहा है और जिन में से चार जो injured हैं pilgrims उनको अल्रड़ी discharge किया जा चुका है और वहाँ पर उचसरी चकित सी ये टीम जो है पूरा उनको निगरानी में उनका उपचार शर्वारा है जिसमें की प्रमुक सचीव ग्रह जो है उसको 30 तर ये जो एक कमेटी है उसमें वो खुद उसको हेड करेंगे और जैसे ये जान्च का वीशे है जैसे जैसे आगे तथे आएंगे तो वो आपके साथ जो है साजा किये जाएंगे साथ ही में हेलप लाइन नमबर्ज जो है वो शीरी माता वहिशनोदेवी शराइन बोड और प्रशासर ने हेलप लाइन नमबर्ज जारी किये गए है अपनेरणेर वन्स के लिए वहां पर वो कॉल करके पूरी जो है वो डिटेल सी जी देखिए जैसे मैंने आपको बताया मदर्यातरी को ये हुआ है और चुंकि इंक्वारी ओर्डर की गई है ये जो स्टैंपेड हुई है उसका क्या कारण रहा है ये देखिए ये बॉडी जो है वो इडेंटिफाई हुई है और इसमें अभी तक हमने दस जो है उनके साथ स चल रही है की बंद है यातरी रिजीम हो गई है और यात्रा किसक्के इंजुरी मॉनीटर कर दे जाए है जिए बिलकुल जो एक S.O.P. जो बनाया गया है उसके तहत ही पूरी जो है वो यात्रा गतीमान है और पूरे SOP को strictly follow किया गया जैसा मैंने आपको बताया कि already inquiry has been ordered अब वो उसमें एक जो है वहाँ पर क्या कारण रहे उसको तभी हम से रहे